विख्यात में देखिए एक कहावत है कि जिसके खेत में गोबर नहीं उसका खेत गोबर। सामने आप कैमरा दिखाइए, हमारे खेत में सारा।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है समर सिंह और मैं आपका farmingwithsamar पे स्वागत करता हूँ। आज हम आए हैं अंबेडकर नगर ज़िले में और हम आइए मिलवाते हैं संतोष जी से। सर, आप अपना परिचय दीजिए।
हमारा नाम संतोष कुमार सिंह है, ग्राम पर्वतपुर महुलिया अंबेडकर नगर <coughs> के हम रहने वाले हैं।
और आप हमें ये बताइए कि जो है ये आपकी फसल भिंडी भिंडी आपने क्यों चूज़ की?
ये इससे नगद पैसा मिलता है और डेली के डेली मार्केट में ये जाती है। शुरू में हम लगाते हैं तो अच्छा रेट मिलता है, कभी-कभी बाद में भी अच्छा रेट मिल जाता है। डेली पैसा मिलता है, इसलिए हमने bhindikikheti शुरू की है।
सर, आपने कितने खेत में भिंडी लगाई है?
ये आधा एकड़ खेत है हमारा और इसमें हमने राधिका यूपीएल की राधिका बीज सेलेक्ट किया है। इस
तो इसमें आपका बीज का अनुभव कैसा रहा?
ये बीज बहुत सुपर है। इसकी भिंडी जो होती है मीडियम मध्यम वर्ग की होती है, हरी होती है। मार्केट में सबसे ज़्यादा इसकी डिमांड होती है और इसमें बहुत ज़्यादा उत्पादन होता है। यील्ड इसकी काफ़ी है। ये जो है सोलह बिस्वा खेत है, इसमें पर डे एक कुंटल के करीब उत्पादन होता है। पीछे आप कैमरा चलाएँगे तो देखिए हमारे जो है लेबर वर्ग इस इसकी तुड़ाई कर रहे हैं। डेली इसमें एक कुंटल भिंडी निकलती है।
सर, आप हमको इसमें जो है बुआई के बारे में बताइए, बुआई आपने कैसे की थी?
इसमें हमने सबसे पहले खेत की तैयारी जो है दो बाह हैरो से किया, इसके बाद दो बाह रोटावेटर से करके फिर इसको गन्ना बनाने वाली, जिससे गन्ना बोया जाता है, उससे हमने लाइनिंग बना ली और पौध से पौध की दूरी हमने एक फीट की रखी। गन्ना का रेजर बनाने से पहले हमने इसमें पंद्रह बिस्वा सोलह बिस्वा खेत में सोलह किलो डीएपी, पाँच किलो नाइट्रोजन यूरिया और पाँच किलो पोटास, एक बोरा नीम की खली और दो पैकेट जो है ह्यूमिक फर्ट का प्रयोग किया था। इसके बाद इसमें एक एक फीट पर बीज को ज़मीन में धंसा के हल्की सी सिंचाई कर दी।
सर, आप हमको बताइए कि इसमें भिंडी आप लगाएँ तो इसमें आपको समस्या क्या-क्या आई, क्या-क्या चीज़ें आपको ध्यान में रखनी पड़ी जो है?
इसमें सबसे ज़्यादा समस्या जो आती है bhindikikheti में, पत्ते छेदक कीट। ये देखिए, ये आप कैमरा पर हम ला रहे हैं, ये देखिए पत्तों में छेद हो गया है। एक टाइप की सुड्डी होती है जो पत्तों में छेद कर देती है और पौधा पूर्ण रूप से खाना नहीं बना पाता है। इसके लिए हमेशा ध्यान देना पड़ता है, जब वो कीट लगे तो इस पे जो है कीटनाशक का प्रयोग करें। कीटनाशक में आप प्रोफेक्स डाल सकते हैं, कोराजेन डाल सकते हैं, लेकिन कोराजेन का प्रयोग जब फल निकल रहा हो, तब इसका प्रयोग वर्जित है।
जी।
और इसके पहले जब फल लगता है तो भिंडी कई बार टेढ़ी हो जाती है, उसमें कीट लगने लगते हैं।
जी जी।
तो उसकी, उसमें आप सबसे बढ़िया उपाय है, आपके घर का उपाय है, गौमूत्र इकट्ठा कर लीजिए और हर एक हफ्ते में एक बार आप उसका प्रयोग करेंगे तो ये न टेढ़े होने वाली समस्या आएगी और न भिंडी में छेद होगा, आपकी भिंडी हरी भरी रहेगी, पौधा स्वस्थ रहेगा। ये थोड़ा टिपिकल काम है, देसी काम है। हमारे किसान भाई, तमाम किसान भाइयों के पास गाय नहीं है, तमाम ये काम जो है बाज़ार पर निर्भर होते हैं। पैसा खर्च करने के बाद उनको ये लगता है कि ये चीज़ सही है, पैसे वाली चीज़ सही है, ये घर में है इसलिए अच्छा नहीं है। हम उन किसान भाइयों को बताना चाहते हैं कि ये आपके घर का सबसे सर्वोत्तम कीटनाशक है और आप लोग इसका प्रयोग ज़्यादा से ज़्यादा कीजिए।
देसी उत्पाद है।
देसी उत्पाद है, इससे कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं। आज इसका प्रयोग करके आज ही आप भिंडी को मार्केट में ले जाएंगे, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है।
सर आप हमको बताएं कि इसमें जो है उत्पादन क्या मिला आपको और रेट आप कितना से कितना पाएँ, जो है क्या रिस्पांस रहा?
देखिए, ये हमारे पास तमाम खेती चल रही हैं तो उसमें हम इसका जो है एक्यूरेसी न रेट आपको बता पाएंगे, न एक्यूरेसी जो है उत्पादन बता पाएंगे, लेकिन जो उत्पादन है वो सबसे बड़ा, ये पर एक कुंटल के करीब डेली टूटती है। और हाँ, आधे एकड़ में।
आधे एकड़ में।
और इसका जो रेट है कभी तीस रहता है, कभी पच्चीस रहता है। आज के मार्केट में इसका रेट बीस था, कभी कभी पंद्रह हो जाता है। लॉकडाउन के हिसाब से अब शनिवार और संडे लॉकडाउन है तो इसका रेट बहुत तेज़ी से टूट जाता है। और जो है कभी जब सोमवार को मार्केट आती है एकदम से रेट बढ़ जाता है। तो इस साल रेट में काफ़ी वेरिएंट है।
सर हम आपके हाथ में देख पा रहे हैं कि आपने ग्लव्स टाइप का कुछ लगाया है, तो इससे क्या मतलब ये क्या है?
ये ये जो है इसमें एक टाइप का कांटा हल्का सा होता है, रोएं होते हैं।
रुएं। हम्म,
ये आप हाथ से ऐसे तोड़ेंगे तो एक दो दिन तो कुछ नहीं होगा, फिर इसके बाद हाथ में जख्म हो जाता है।
अच्छा।
जैसे खाना खाते समय और करते समय हाथ में लिपलाहट होती है, खुजली होती है, लिपलाहट होती है, उसके लिए हम ये ग्लव्स लगा के इसकी तुड़ाई करते हैं।
खुजली होती है।
इससे कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं आता है।
अच्छा। अच्छा अच्छा। और आप हमको बताएं कि इसे ये आपने जो है भिंडी लगाई है तो इससे अभी तक आपको क्या रिस्पांस, मतलब क्या फ़ायदे की खेती है, करनी चाहिए किसानों को कि नहीं करनी चाहिए, ये आप बताएं।
जैसे जितनी भी सब्जी वर्गीय हमारे देखिए आधे एकड़ में हमने भिंडी लगाई है, एक एकड़ में हमारे पास करेला है वो भी चल रहा है, और इसके बाद हमारे पास खरबूजे की खेती थी, तरबूज। हम किसान भाइयों को मैसेज देना चाहते हैं कि वो ऐसा उत्पाद चुने उनको तीन सौ पैंसठ दिन में तीन सौ पैंसठ दिन मंडी जाना पड़े, तभी उनका जो है आय दूनी हो पाएगी और वो अपने मिशन में कामयाब होंगे। सुबह सुबह नौ बजते बजते आपके हाथ में दो तीन हज़ार, एक हज़ार, दो हज़ार, चार हज़ार, दस हज़ार, जैसे आपका काम होगा वैसे आपको पैसा मिल जाएगा।
हमेशा मतलब उनके हाथ में पैसा रहेगा।
हमेशा इनकम, डेली का डेली इनकम, डेली के डेली मजदूरों को दीजिए। आपको कोराजन लेना है, आपको यूरिया लेनी, आपको फर्टिलाइज़र लेना, आपको गोबर की खाद लेनी, कोई समस्या नहीं। हमारे खेत में देखिए एक कहावत है कि जिसके खेत में गोबर नहीं उसका खेत गोबर। सामने आप कैमरा दिखाइए, हमारे खेत में सारा गोबर पड़ा हुआ है। जिस खेत में आप हैं इसमें भी तीन ट्राली गोबर पड़ा हुआ है।
अच्छा गोबर की खाद से आप मानते हैं कि अच्छा उत्पादन मिलता है?
बहुत अच्छा उत्पादन होता है, रोग प्रतिरोधक क्षमता पौधे में बहुत ज़्यादा होती है, कीटनाशक कम लगते हैं, बीमारियां कम लगती हैं, यील्ड दूने से भी ज़्यादा होती है। सामने हमारा खेत है, इसमें अब बरसात वाली भिंडी लगाई जाएगी। ये एक एकड़ के करीब खेत है, इसमें हमने छः टाली गोबर की खाद को बिखेर रखा। आप कैमरा लगाएंगे तो सारे काले काले गोबर नजर आएंगे इसमें।
अच्छा इसमें आप बरसात वाली भिंडी लगे।
बारिश वाली भिंडी लगेगी, थोड़ा लेट लगेगी और वेरिएंट करके लगेगी। और भी प्लाट हैं उसमें भिंडी लगाई जाएगी, करेला लगाया जाएगा। सब में गोबर की खाद जुताई करके, अच्छे से जुताई करके, खर पतवार सुखवा करके इसमें सब में गोबर की खाद पड़ रही है।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका हमारे साथ बातचीत करने के लिए।
धन्यवाद।